इस लेमर इस चैनल दोस्तों विल्कम टो माई चैनल क्रेटिव अर्डिक्स और आप देख सकते हैं यहां पर एक नया हट्डिक्स है जो की डॉडी का वान टीवी का है और यह डॉडी ब्लू है इसका मॉडल तो यह अगर आपका मोटर स्पीन हो रहा है मतलब इसके अंदर कुछ घूम रहा है आपको महसुस हो रहा है तो उस टाइम आपका हट्डिक्स रिपैर होना लगबग नामुम्किन रहता है तो फिलल यह जो आया है इसे हम दोबारा पावार दे हमें आपको एक चीज जो है दिखा देंगे तो आप सबसे पहले ऐसे एक smps का साटा पावर कनेक्टर लिए लिजिए और इसमें आपको देखना है स्वाट सार्किट चेक करना है तो स्वाट सार्किट चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा बहुत आसान है यह तरीका त तो इसके बाद आपको क्या करना होगा माल्टि मीटर लेना होगा और यह माल्टि मीटर लेने के बाद आपको यह सेवाण बाजर मोड में अर्ज Oh आपको क्या करना है देखिए यह जो है connector यह हमारा यह तार यहां पे भी आ रहा है तो इस तार को हम चेक करेंगे तो इसका short circuit हमें मिल जाएंगा अधर short circuit है तो और currency line में है 12V का की 5V का तो यह आपको महसूस हो जाएंगे तो यह black वाला प्रोब जो है कहीं पे भी आप लगा सकते तो पहले जो है दो negative एक साथ connected होता है यह simple है तो यह common में हम एक pin को लगा देंगे यह देखिए black में हमने लगाया और उसके बाद हम क्या करेंगे रेंड मिल रहा है ठीक है तो इप हमारा short circuit नहीं दिखा रहा है क्योंकि इसके अंदर का connection चूट जाता हे तो तब हमें इceğ UI इसके लिए हमें इसे खोलना है तो अगर इसके साथ साथ आपका SMPS भी मतलब यह पावर सप्लाई भी जा सकता है तो अभी हम इसमें पावर दे सकते हैं कि यहां पर यहां पर नहीं आ रहा है क्योंकि क्नेक्टर में एकर स्वाट होता तो इसे हम ऐसे नहीं चला सकते क्योंकि उसके कारण आपका पावर सप्लाई जरूर खराब हो जाएंगे ठीके तो अभी हम क्या करेंगे इसको चालू करके देखेंगे ठीके तो इसके लिए हम SMPS में पावर जो है अन कर दिया और सब्सक्राइब जो है लेकिन यह इसमें कोई भीजी रिसत नहीं आ रहा है क्यों हई और कैसे नहीं आुल और कैसे लिए वीडियो में रहिए और अगर अच्छा लग रहा है और भाई करह है क्यूंकि आब लाइक की का या हमें बहुत हेल्प करता है कुछ अब क्या करेंगे सिमें चुम्हें तो उसको खोलने के लिए आपको स्क्रिज्ष का स्कूरू डियावur चाहिए यह यह सबको मालूम है तो हम इसे खोलेंगे और इसका स्कूरी यह नॉन मेगनेटिक होता है तो तो एसे ड़ी में आपका शुड़ काम नहीं कर रहा है ऐसे मत सचिए तो यह नॉन मेगनेटिक होता है तो इसको हाथ से फकड़ के निकालीजेगा यह भी बताने वाला चीज है क्या कभी कोई बताना पड़ता है और इसके बाद क्या करेंगे हम इसे निकाल देंगे तो यह हमारा पीसी भी अब निकाल चुके हैं और अब हम इसे रखेंगे यहां पे और यह हट्डिक्स जो है इसको हम साइड में रखेंगे और अभी हमें इसको क्या करना है इसका जब तो यह लगा दिया और अब हमें क्या करना है इसमें टेस्ट करना होगा टेस्ट करने के लिए क्या करना होगा इस इंपिस को आन करना होगा तो मैं थोड़ा सा उपड कर लेता हूं ताकि आपको माल्टी मीटर भी दीखेगा और यह देखिए इस इंपिस जो है इसका मैं ग्र चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा 20V DC को फिर से इसे सेट करना होगा जा रहा है और इसमें इस साइड में तो यह यहां पर यहां पर एक फिउस होता है कोई बी चीज लोट आ तो इसकी यहां पर देखेंगे यहां रहा है तो यह कोईल भी हमारा खराब हो चुका है तो उसके बाद यहाँ पर एक लगा हुआ है इस डायोट की यह देखिए यहाँ पर इंडिकेटरिशन दिया हुआ है जिसकी यह साइड है इस साइड में को हम पॉजिटिव साइड बोलते है यह तो फिर कुछ लोग कैथोड भी बो कोईल लगा भी सकते हैं लेकिन उसके आगे आप इधर देखिए कि और भी कहीं पर स्वाट सर्गित है कि नहीं है तो यह तो होगे हमारा पावार का चेकिंग अब हम क्या करेंगे नौर्मल तरीके से इसको चेकिंग करेंगे तो इसके लिए आपको क्या करना होगा सेंप्ल तो अब हमें जो करना है स्वाट सर्गित को चेक करना है उसके लिए फिर से बाजर मोड में आपको रखना है तो यह कोईल अगर खराब नहीं होता तो क्या होता इधर जो 12 वोल्ड का सेक्शन चेक कर रहे थे हम डाइरेक्ली सम्पेस की कोड से तो उधर हमारा वीप सांड आता लेकिन यह खराब होके बचा दिया आपका सम्पेस को तो यह अगर खराब नहीं होता डायक्ली सॉट रहे अंदर से तभी आपका सम्पेस आप पावर सप्लेज खराब होने का चांसे रह जाता है तो अभी देखिए इसमें हमें चेक करना है तो डायट को हम चेक पांच वोल्ट तो आ रहा था लेकिन इधर यह डायट वारा सॉट नहीं होगे क्यूंकि अगर सॉट होता तो यह हमारा भूल टेज़ जो है घ्राउंडड हो जाता लेकिन यह शॉट नहीं है इसलिए ग्राउंड नहीं होगा खराब भी नहीं होगा ओके नेक्स टम क्या कर आप देख सकते विल्कुल ठीक है लेकिन यहां पर हमारा जिरोम सो करना चाहिए था वह हमारा सो नहीं कर रहा है तो देखिए आपको और भी नेज़िक से मैं दिखाता हूँ तो यह जो है यह भी एक कोईल है और यह भी एक कोईल है तो यहां पर आप आप आवा रेजिटर जिरोम उसका लगा सकते यह तो भी स्वाट भी कर सकते तो यह जो है पांच वोल्ट का है और यह जो है बारा वोल्ट का है तो यह हमारा बारा बोल्ट का है यह हमारा देखिए और यह हमारा जो है सही है तो इसे भी हम निकाल देंगे और यह डायोट को भी हम निकाल देंगे और डायोट को अगर हम नहीं लगाए तब भी चले का लेकिन हम इसे लगाएंगे क्योंकि यह क्या करता है हमारा अगर ज्यादा वोल्टे जाता है या तो भी रिवर्स वोल्ट जैसे से इसमें भी है लेकिन यह MPS नहीं यह छाहे है यह हंार्म हण में बोर्ड है यह वैङज ही है डाइट खराब हो जाएंगे तो यह coronavirus यह जाएंगे तो क्या होगा यहां से score जांगे से सरी से चोछहीं जैएंगे मतलब मों में यह इसके लिए डायड को थैंक्स बोलने की जर्यत नहीं है क्योंकि वह तो नहीं सुनेंगा ना खेर तो अभी हम इसको उखाड़ देंगे और इसे भी कोईल को भी कि अब प्लास्टिक विगर जाएंगे क्या मेरा करने में बहुत कर रहा है क्या मेरा ठीक है अलटी हाथ से का रहा हूं हुआ हुआ है हुआ है अब हम बोड को एक बार कंफर्म करेंगे कि बोड जो है हमारा यह स्वाट साकिटेड अभी भी है कि नहीं है प्रक्राइब जैसे कि 10 ohms के इसको चेक करेंगे तो हम इसे बदल देंगे और चिंप का कोई जो था इसे लगाएंगे इसमें तो कोई भेल नहीं आ रहा है और ये अगर हम नहीं लगाएंगे तो क्या होगा इसमें हमारा काम नहीं करेगा ये यह हम ठेकलि आपको करके भी दि तो इसके लिए हमें जुगार चाहिए तो जुगार के लिए हमें एक हट्डिक्स लेना होगा जैसे कि यहां पर है एक बहुत ही पुराना हट्डिक्स है तो यहां पर जीरो ओम्स का ऐसे रिज्टर है देख सकते आप तो हम इसका इस्तेमाल करेंगे और यह डायट भी है उसक अच्छा तीज़े का गया है वह संजीत अभी थोई देर पहले जो लेफ्टर विपर के उधर तोई उसके रख तो यह हमारा दोनों कमपोनेट्ट जो है में जुका है और अब हमें इसे कंफर्म करना होगा यह थोड़ा सा मोटा है कोई दिक्कत नहीं और अब यहां पर जीरो ओम्स का जो है हमारा यह एक रिजिस्टर है तो हम इसे लगाएंगे अब हमें दोनों चीज़ों को अबी चेक करना है तो यह मोटा वाला डाट मैंने निकाला इसके एनट कात्र जो है यह भी गंफर्म करणा होगा और यह खराब वाला जो है उसे हम निकाल देते यहां से और यह डाइट जो है इसे भी हम चेक करेंगे तो यह जिस साइड में हमारा ब्लैक प्रॉब है इसका यह पॉजिटिव साइड होगा मतलब कैथोड होगा और यह हमारा जिरो अमस का रेजिस्टर भी सही है तो देखिए तो हम कैथोर कज़र की सय्ट में लगाएंगे और रेजिस्टर को पहले लगा देते हैं कि रेजिस्टर जो है हमारा काफी छोटा है तो इससे पहले लगाएंगे तो लगाने से पहले यहाँ JUDGE कर लेते हैं संजीब थोड़ा सा यार को कम कर दीजिए और भी कम कर दीजिए और थोड़ा सा कम कर दीजिए यह हमारा लग चुका है और डायट भी हमारा लग चुका है और आगर रिमेंबर कीजिएगा यह याद रखिएगा डायट अगर आपने उल्टा लगाया तो आपका सार्कित बिल्कुल खरावोड़ाई हो जाएंगे ठीक है तो यह जो है हमने लगा दिया इसमें अभी थोड़ा सा रुखेंगे और अब इसे दुबरा चालू करके देखेंगे और इसे ट्रेस्ट करके भी हम दिखाएंगे माधार बॉड़ में करेंगे लेकिन उससे पहले क्या करना होगा इसे थोड़ा सा क्लीन करना होगा फ्लूप्स जो हमने लगाए इसके अंदर इस फ्लूप्स को भी हमें क्लीन करना है और अगर यह सबस्क्राइब का होट यह तो इसमें अपस्टीन का इस्तेमाल मत किजेगा क्यूंकि उसमें थेनर हमारा ठंडा होता है और अगर क्रीट जो है डिश्चार्ज हो जाएंगे तो कोई decrease होने के बाद क्या बता है हमारा component जो है फट जाता है तो आप इसे भी याद रखेगा पर इतना भी rocket science नहीं है कि आप नहीं कर पाएंगे यह बहुत है आसन है और आप कर सकते हो you can do it कर लो दो करेंगे अब हम इसे टेस्ट करेंगे तो अब हम आपको इसे चेक करके दिखाएंगे और मेरे पास एक बोर्ड है जो कि हमारा देसी बोर्ड है देसी बोले तो जो लो बाजट में मिलता है तो देख लिजिए इसे भी देख लिजिए कि यह दूसरा है कि नहीं है आप पहले जब वीडियो शुरू किये थे उसका स्रील नवर भी मैस कर लिजिएगा ठीक है और मेरे को भी नहीं मालूम मैं तो इतना गौर से बोल रहा हूं चलेगा कि नहीं चलेगा लेकिन चलना चाहिए ठीक है तो अभी हम इसको लगाएंगे और यह हमारा लग चुका है और अब हमें क्या करना होगा भी जीए को भी लगाना होगा तो थोड़ा सा टेस्टिंग यह भी देख लिजिए तो इसे हम ओन करते हैं क्यों हमारा हो चुका है अब हम इसके साथ कीबोर्ड कनेक करेंगे और आप सिस्टेम की तरफ देखिए स्टार्टिंग विंडोज दिखा रहा है लेकिन यह हमारा स्टार्ट नहीं होगा क्यांक क्या बनकेक हद्गीर हमारा डीन्थे KO सिकने हैं हुआ कि अर्फ सकते हैं मियुन्हार इक टार खुटा नंग हो गया सड़ब और हुए अधर कम मैं यह बहुत खुजने कि आप ठाट किरें अर्फी को गया फ्टा कि ज्सकने हुआ ऊंद। यहां पर कोई भी यहां पर दूसरा साठाट नहीं लगा हुआ है आप देख कर लीजेगा क्रिफिया क्रिटिव हर्ड और साइंटीष्ट कभी किसी को जूता नहीं बोलते हैं और जूट बोलके आगे जाने की कोशिस भी नहीं करते हैं आप लोग का प्यार चाहिए हमें तो इसके लिए क्या करना है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सिर्फ एक लाइक मारो और एक कॉमेंट्स करो ठीके और अगर अच्छा नहीं लगा है तो भाई डिसलाइक कर सकत एक क्योंकि मैं बहुत बैनत करके आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूं जय हिंद बंद मातरम साथ में रहिए घंटी बजाईए